हेलो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए देखिए मैंने पाँच नंबर का क्रोशिया हुक लिया है और ये टू प्लाई का ऊन है। तो सबसे पहले हमें इसमें ऐसे नॉट बनाना है। अब इसमें हम चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। देखिए इस तरह से हमें इसमें उन्नीस चैन बनाना है। देखिए उन्नीस चैन मैंने इसमें बना लिया है। अब इसमें हम डबल क्रोशिया का फंदा बनाएंगे। तो ऐसे हम धागा लपेट के यहाँ पे इस चैन में क्रोशिया करके ऐसे एक फंदा बनाएंगे। अब इसके देखिए नेक्स्ट वाली चैन में, अब इसके नेक्स्ट वाली चैन में, देखिए इस तरह से हमें हर चैन में एक एक फंदा बनाते जाना है। तो टोटल यहाँ पे उन्नीस फंदा इस तरह से हम बना लेंगे। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है, इसमें हमने उन्नीस फंदे बना लिए हैं। अब यहाँ पे एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे। अब देखिए चार फंदे के ऊपर हमें चार फंदा बनाना है। एक, दो, तीन, चार। चार फंदे के ऊपर चार फंदा हमने बना लिया। अब यहाँ पे हमें पफ बनाना है, तो एक दो, दो चैन बनाएंगे। देखिए ये वाला चैन हम थोड़ा सा ऐसे टाइट करेंगे। अब देखिए ऐसे हम फंदे को बड़ा करेंगे और जो ये नीचे वाला चैन है इसमें हम क्रोशिया करके ऐसे पफ बनाएंगे। देखिए एक टाइम फिर ऐसे धागा लपेट के इसी में हम ऐसे फंदा बनाते जाएंगे। दो टाइम, तीन, चार, पाँच। देखिए हमने इस तरह से पांच टाइम इसे कर लिया है। अब देखिए सारे फंदे हमें ऐसे बांध देने हैं। अब देखिए धागा लपेट के यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदा छोड़ के इस छठे फंदे में हम चार फंदा बनाएंगे। एक, देखिए यहीं पे क्रोशिया करके दो, तीन, चार। देखिए इस तरह से हमने इसमें चार फंदा बना लिया है। अब जैसे हमने यहाँ पे ये पफ बनाया है, हमें यहाँ पे बनाना है। तो पहले दो चैन, एक दो, ऐसे हम थोड़ा सा टाइट करके धागे को बड़ा करेंगे। देखिए यहाँ पे क्रोशिया करके हम इसी तरह से पफ बनाएंगे।
देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे पफ बना लिया है। अब यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदा छोड़ के यहाँ पे क्रोशिया करके इसमें हम एक फंदा बनाएंगे। अब यहाँ पे दो तीन चार, देखिए इस तरह से हमने डिज़ाइन की एक लाइन बना ली है। अब ऐसे एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ पे इस चार फंदे के ऊपर हमें चार फंदा बनाते जाना है। देखिए यहाँ पे हमने चार फंदा बना लिया। अब एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बना के देखिए यहाँ पे हमें ऐसे बीच में क्रोशिया करके इसमें चार फंदा बनाना है। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन। अब यहाँ पे इस चार फंदे के ऊपर चार फंदा। देखिए इस तरह से हमने इसकी दूसरी लाइन बना ली। तो फ्रेंड्स ये सिर्फ दो लाइनों का डिज़ाइन है। अब इसी दो लाइन को हम रिपीट करेंगे। ऐसे एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे और ये वाली लाइन हम यहाँ पे रिपीट करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे ये पफ बनाया है तो यहाँ पे हमें उसी तरह से बनाना है। पहले देखिए इस चार फंदे के ऊपर हम चार फंदा बनाएंगे। देखिए यहाँ पे चार फंदा हो गया। अब दो चैन बना के ऐसे थोड़ा सा टाइट करके हम यहाँ पे पफ बनाएंगे। देखिए यहाँ पे हमने पफ बना लिया। यहाँ पे क्रोशिया करके हम चार फंदा बनाएंगे।
देखिए इस तरह से डिज़ाइन बन रही है। ये वाली लाइन हम यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपको जितनी बड़ी पट्टी बनानी है आप इसी दो लाइनों को रिपीट करते जाइए। देखिए जब आप इसी दो लाइनों को रिपीट करते जाएंगे तो ये डिज़ाइन इस तरह से बनती जाएगी। देखिए बहुत सुंदर ये लग रही है पट्टी, दोनों साइड से ऐसे दिख रही है। और देखिए जब आपकी पट्टी पूरी हो जाए, जितना बड़ा आपको इसे बनाना है, तो लास्ट में देखिए एक लाइन इसी तरह से बना लीजिएगा, जैसे यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में बनाया था। तो हमने स्टार्टिंग में उन्नीस फंदे यहाँ पे बनाए थे, तो लास्ट में भी हमें उन्नीस फंदे बना के फंदों को बंद करना है। तो देखिए यहाँ पे ये जो चार फंदे हम बनाते आए हैं तो इसके ऊपर तो हमें चार फंदा बनाना है। देखिए एक दो तीन चार, चार फंदा। अब यहाँ पे इस जाली में भी देखिए चार फंदा बना है, तो चार चार आठ हो गया। अब यहाँ पे इसके ऊपर तीन फंदा है, देखिए ये एक दो तीन, तो इस तरह से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। अब यहाँ पे देखिए इसमें भी चार फंदा है, तो बारह तेरह चौदह पंद्रह, ये सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, तो टोटल यहाँ पे उन्नीस फंदे इस तरह से हो जाएंगे। देखिए इस तरह से फंदे यहाँ पे सेट हो गए हैं। तो एक लाइन आप इसी तरह से बना लीजिएगा पूरी पट्टी बनाने के बाद लास्ट में। देखिए इस तरह से पट्टी दिख रही है। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.